नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आंवला नवमी कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को होती है। आंवला नवमी के दिन व्रत रखकर आंवले के पेड़ और भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करने का विधान है। आंवला नवमी के दिन अगर आप व्रत रखते हैं, पूजा करते हैं तो अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। आंवला नवमी का पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, कैसे करेंगे पूजा, चलिए जानते हैं विस्तार से। तो इस बार आंवला नवमी का पर्व 21 नवंबर मंगलवार को सुबह तीन बजकर सोलह मिनट पर नवमी तिथि का आरंभ हो रहा है और नवमी तिथि का समापन 22 नवंबर बुधवार की सुबह एक बजकर नौ मिनट पर होगा। तो 21 नवंबर को उदयातिथि है, इसलिए 21 नवंबर को ही आंवला नवमी का पर्व मनाया जाएगा। शुभ मुहूर्त क्या है पूजा का? 21 नवंबर को आंवला नवमी की पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह छः बजकर अड़तालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सात मिनट तक का है। इस दिन पूजा के लिए पाँच घंटे से ज़्यादा का समय प्राप्त होगा। शुभ मुहूर्त या अभिजीत मुहूर्त दिन में ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक का है।
क्योंकि इस दिन आंवले के पेड़ का पूजा करने का और आंवला खाने का भी विधान है और इस दिन नहाने के पानी में आंवले के पत्ते या आंवला सूखा हुआ भी है तो उसको डालकर नहाने का विधान है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन आंवला का सेवन विभिन्न तरह के से करने से पूरे साल आपका स्वास्थ्य अच्छा रहता है और सुख सौभाग्य आपका बढ़ता है। इस दिन किया गया दान, जप इत्यादि भी कभी भी खाली नहीं जाते और आपके कष्टों से मुक्त भी करता है। इस दिन बहुत बार आपने पहले ज़माने में सुना होगा, आंवले के नीचे खाना बनाकर लोग खाते भी हैं, औरों को भी खिलाते हैं और इस दिन गुप्त दान करने का विधान है। एक होता है सीताफल या कुम्हड़ा इसको कहते हैं, तो वाइट कलर का होता है, उसमें लोग सोना चांदी या पैसा गुप्त रूप से छिपाकर दान करते हैं और ये पुराने ज़माने से चला आ रहा है। शास्त्रों में अक्षय नवमी के दिन, आंवले नवमी के दिन आंवला का वृक्ष का पूजा भी होता है और ऐसा माना जाता है कि भगवान श्री हरि विष्णु और भगवान शिव का निवास होता है आंवले के पेड़ में। इस दिन वृक्ष के नीचे भोजन करने से सभी रोगों का नाश हो जाता है। माता लक्ष्मी ने सब सबसे पहले आंवले गाछ का पूजन किया था, ऐसा हमारे शास्त्रों में वर्णन आता है। वैसे आप चाहें तो इसी दिन घर में आंवला का पेड़ लाकर गमले में भी लगा सकते हैं।
आंवला नवमी पर आंवले के वृक्ष की पूजा और इस वृक्ष के नीचे भोजन करने से माँ लक्ष्मी की कृपा विशेष रूप से बरसती है, क्योंकि पौराणिक कथा के अनुसार एक बार माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर भ्रमण करने आई। धरती पर आकर भगवान विष्णु एवं शिव की पूजा एक साथ करने की उनकी इच्छा हुई। तो लक्ष्मी जी ने सोचा कि एक नारायण और शिव की पूजा कैसे हो सकती है। तभी उन्हें ध्यान आया कि श्री हरि की प्रिय तुलसी और शिव स्वरूप बेल के गुण एक साथ आंवले के वृक्ष में होते हैं और आंवले के वृक्ष को भगवान विष्णु और शिव का प्रतीक चिन्ह मानकर माँ लक्ष्मी ने आंवले के वृक्ष की पूजा की। पूजा से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु और शिव प्रकट हुए और माँ लक्ष्मी ने आंवले के वृक्ष के नीचे भोजन बनाकर श्री हरि विष्णु और भगवान शिव को भोजन कराया। इसके बाद स्वयं भोजन किया। तो आंवला नवमी के दिन सुबह सुबह स्नान करके आंवले के वृक्ष की पूजा करने का विधान है। आंवले की जड़ में एक लोटा जल, उसमें एक चम्मच दूध डालकर अर्पित करें। इसके बाद अक्षत, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य अर्पित करके आप विधि पूर्वक पूजा करें। फिर आंवले के वृक्ष की सात परिक्रमा कीजिए, एक सफ़ेद धागा हाथ में लेकर, और इस समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय या नमः शिवाय का जप करें। इसके बाद कथा जरूर सुने या फिर बोलें। ऐसा करने से अक्षय नवमी आंवला नवमी के दिन पूजा करने से, भोजन बनाकर खाने से, या वहाँ पर नीचे में आप इस दिन बहुत सारे लोग दही चूड़ा भी खाते हैं आंवले के वृक्ष के नीचे, तो इस दिन आंवला जरूर खाना चाहिए, थोड़ा ही सही पर खाइएगा जरूर। पद्म पुराण में एक वर्णन आता है कि आंवला का फल श्री हरि को प्रसन्न करने वाला और शुभ माना गया है और इसके खाने मात्र से मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है, आयु बढ़ती है, रस पीने से धर्म बढ़ता है, जल से स्नान करने से, आंवला मिलाकर पानी में डालने डालकर नहाने से गरीबी दूर होती है। और इस दिन इसीलिए हमने कहा कि आंवला डालकर ही पानी में आप स्नान कीजिएगा। आंवले का दर्शन करने से, छूने से आपका नाम यश बढ़ता है। यहाँ तक कि आंवला का शब्द आंवला ऐसा बोलने से भी श्री हरि की कृपा आप पर बरसती है। तो जहाँ आंवले का फल होता है वहाँ भगवान श्री हरि विष्णु सदा विराजमान होते हैं और उस घर में ब्रह्मा एवं स्थिर लक्ष्मी का वास होता है। तो आइए जानते हैं विशेष तौर पर कुछ खास उपाय। तो आंवला नवमी के दिन गरीबी दूर करने के लिए नहाने के पानी में आंवला डालकर जरूर नहाइए और आंवले के वृक्ष के नीचे आप अगर भोजन करते हैं तो भगवान श्री हरि माँ लक्ष्मी की पूजा करके भोजन करें। घर में कभी पैसों की कमी नहीं होगी और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। अगर किसी गरीब को या किसी ब्राह्मण को आंवला दान करें इस दिन तो आपकी समस्त मनोकामना पूर्ण होती है। आप चाहें तो पास के मंदिर में भी आंवला दान कर सकते हैं।
आपको तो पता है आंवले को कनक यानी सोना का ही रूप माना जाता है, इसलिए स्वर्ण के सभी गुण आंवले में होते हैं, इसलिए इस दिन जरूर दान करना चाहिए। अगर आप आंवले के वृक्ष के नीचे भोजन करें या बनाएं तो माँ लक्ष्मी की कृपा तो होती ही है। अगर इस दिन घर में एक आंवला का पौधा लाकर लगाते हैं, अगर पहले से है तो लगाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन नहीं है तो लाकर लगाते हैं तो आर्थिक स्थिति अच्छी होती है, स्थिर लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। एक विशेष उपाय जो आंवला नवमी के दिन आपको जरूर करना चाहिए, बहुत सिंपल उपाय है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, इस दिन आप कहीं भी आपके आसपास आंवला का पेड़ है तो जाकर करें, या आप चाहें तो घर में एक गमले में खरीद कर ले आइए और लगाइए और यहाँ पर करें। क्या करेंगे, हल्दी थोड़ा सा ले लें, उसको पानी के सहारे घोल कर थोड़ा सा गाढ़ा सा पेस्ट बनाइए। अब इस हल्दी से आंवले के पेड़ के तने में स्वस्तिक बनाइए। स्वस्तिक तो आपको आता है, और दोनों साइड दो खड़ी रेखाएं भी दीजिएगा। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। अब मान लेते हैं बहुत छोटा गाछ है, पतला सा गाछ आपने लेकर अभी अभी आया है, तब कैसे बनाएंगे? तब प्रतीकात्मक रूप से आंवले के तने में बनाइए। ऐसा आप चाहें तो गमले में भी बना सकते हैं, इससे भी आपको उतना ही फल मिलेगा। ऐसा माना जाता है कि अगर कहीं पैसा फंस गया है, किसी ने पैसा ले लिया, आपको वापस नहीं कर रहा, तो आंवला नवमी के दिन चंदन और हल्दी का पाउडर दोनों मिक्स करके आंवले की जड़ में थोड़ा सा अर्पित करें। फंसा हुआ रुका हुआ धन आ जाता है और बरकत होती है, माँ लक्ष्मी की कृपा भी बरसती है। तो आंवले नवमी के दिन नहाते समय आपको पानी जरूर डालना है। ये खास उपाय याद रखिएगा, हम बार बार रिपीट कर रहे हैं क्योंकि बहुत बार क्या होता है आप भूल जाते हैं। तो इस दिन आप धन की चाहत है तो आंवले के पेड़ में लाल रंग का धागा जरूर बांधिए, इससे सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। तो आंवले की पूजा करने से, आंवले का वृक्ष का पूजा करने से जीवन में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होती। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हम फिर मिलेंगे बहुत सारे टॉपिक के साथ। धन्यवाद।